नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार के ऐसे लेखक के बारे में जिसे आधुनिक हिंदी उपन्यासकारों की पहली पीढ़ी के रूप में देखा जाता है। किस्सा तोता मैना व भरथरी जैसी रचनाओं की लीक से अलग एक बड़ी लकीर खींचते हुए कल्पना के धनी उस चितेरा ने जब हिंदी साहित्य का पहला परिचय फैंटासी और थ्रिलर जैसी विधाओं से कराया तो उपन्यास लेखक के क्षेत्र में जैसे तहलका मच गया। जी हाँ, आज हम बात करेंगे चंद्रकांता के चरित्र को गढ़ने वाले Devki Nandan Khatri के बारे में। Devki Nandan Khatri का जन्म 19 जून 1861 को बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के पूसा में हुआ था। उनके पिता लाला ईश्वर दास एक धनी व्यापारी थे। उनके पूर्वज मुगल शासन में महत्वपूर्ण पदों पर रहे। महाराजा रणजीत सिंह के पुत्र शेर शाह के शासनकाल में लाला ईश्वर दास काशी में आकर बस गए थे। घर में पैसे की कमी नहीं होने के कारण Devki Nandan Khatri का बचपन खुशनुमा माहौल में बीता। उन्होंने अपना बचपन अपने नाना के घर में बिताया था। देवकीनंदन की प्राथमिक शिक्षा उर्दू फारसी में हुई थी। बाद के समय में उन्होंने वाराणसी में हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी का भी अध्ययन किया। पारिवारिक पृष्ठभूमि अच्छी होने के कारण रियासतों के शासकों में उनकी अच्छी मित्रता थी। इसके साथ ही उनकी दोस्ती फकीर, औलिया और तांत्रिकों से भी बहुत अच्छी थी। अपनी प्रारंभिक शिक्षा पूरा करने के बाद Devki Nandan Khatri गया में टेकरी स्टेट चले गए। बाद में उन्होंने वाराणसी में लहरी नामक से एक प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत की और 1898 में हिंदी मासिक सुदर्शन का प्रकाशन शुरू किया। 20वीं सदी की शुरुआत में Devki Nandan Khatri और उनके पुत्र दुर्गा प्रसाद की कई रचनाओं को Lahery प्रेस ने दोबारा प्रकाशित किया था। Devki Nandan Khatri बचपन से ही सैर सपाटे के बहुत शौकीन थे। वो लगातार कई दिनों तक चकिया और नौगढ़ की बीहड़ जंगलों में, पहाड़ियों और ऐतिहासिक इमारतों के खंडहरों में घुमा करते थे। बाद में इन्हीं ऐतिहासिक इमारतों के खंडहरों की पृष्ठभूमि में अपनी तिलिस्मी तथा अयारी कारनामों की कल्पनाओं को मिश्रित कर उन्होंने चंद्रकांता नामक उपन्यास की रचना की। यह उपन्यास उन्होंने 19वीं सदी के अंत में लिखा था। इसी उपन्यास के बाद Devki Nandan Khatri काफी मशहूर हो गए थे। यह उपन्यास तिलिस्म और रहस्यों से भरा हुआ था। कहा जाता है कि Devki Nandan Khatri की इस रचना को पढ़ने के लिए कई गैर हिंदी भाषी लोगों को हिंदी सीखने को मजबूर होना पड़ा था। इस उपन्यास पर चंद्रकांता नाम के टेलीविजन धारावाहिक भी बनाया गया, जो काफ़ी लोकप्रिय रहा। यह धारावाहिक 1994 से 1996 के बीच दूरदर्शन के डीडी नेशनल चैनल पर प्रसारित होता था। उन दिनों जब यह धारावाहिक टेलीविजन पर प्रसारित होता था तो सड़कें और गलियां सन्नाटा छा जाता था। Devki Nandan Khatri ने तिलिस्म, अय्यार और अय्यारी जैसे शब्द को हिंदी भाषियों के बीच लोकप्रिय बनाया। इसी उपन्यास को ध्यान में रखते हुए उन्होंने इसी कथा को आगे बढ़ाते हुए दूसरा उपन्यास चंद्रकांता संतति भी लिखा, जो चंद्रकांता की अपेक्षा कई गुना रोचक था। यह उपन्यास भी काफ़ी लोकप्रिय हुआ। उनके द्वारा लिखी गई प्रमुख रचनाओं में चंद्रकांता, चंद्रकांता संतति, काजर की कोठरी, नरेंद्र कोहिनी, कुसुम कुमारी, वीरेंद्र वीर, गुप्त गोदान, कटोरा भर, Bhootnath जैसी अनेक रचनाएं लिखी। Chandrakanta Satti के एक पात्र को नायक के रूप में देखकर Devki Nandan Khatri ने Bhootnath की रचना की, पर असमय मृत्यु के कारण वे इस उपन्यास का केवल 6 भाग ही लिख पाए। इसके बाद शेष 15 भागों को उनके पुत्र दुर्गा खत्री ने पूरा किया। हिंदी साहित्य को बोझिलता से परे एक उन्मुक्त उड़ान देने वाले असीम कल्पना के धनी इस कलमकार का 1 अगस्त 1913 को निधन हो गया। बिहार के और भी ऐसे ही कलमकारों के बारे में जानने के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।